Very good evening guys, Berlin this side. Welcome back to another learning video from TradeLikeBerlin. Thursday market के लिए क्या important levels होंगे Banknifty और Nifty के लिए वो डिस्कस करने वाले हैं। मेरी एक्सपेक्टेशंस क्या है कल के market के लिए वो डिस्कस करने वाले हैं। First of all really very sorry यार, टाइम से नहीं आ पाया आज वीडियो। साढ़े सात बजे मैं जनरली डालता हूँ, आप लोग जानते हो। अभी नौ बज के तेरह मिनट हो रहे हैं। एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा रश था, काफ़ी ज़्यादा बिजी हो गया था, इस कारण से अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। एंड लगभग लगभग दस बजे तक के आपको ये वीडियो मिल जाएगी। Okay, so let's begin with the video guys. पहले ये डिस्कस कर लेते हैं जो कल वेंसडे के लिए जो levels दिए थे, क्या आपके वो काम आए, क्या लेवल वो वर्क किए, आपके सामने वो levels ड्रॉ हैं। एंड पहले देख लेते हैं क्या हुआ, market ने क्या किया। Market गैप अप खुला, गैप अप खुलने के बाद ये एक Panic level था अपना, आपको याद होगा। आ, मैंने कम से कम पिछले तीन वीडियोस में ये लेवल और ये लेवल, ये दो levels बता रखे हैं, ये दोनों Panic levels हैं अपसाइड और downside के लिए, ठीक है। Nifty आज इसके ऊपर खुला, ऊपर खुलने के बाद Nifty ने इससे सपोर्ट लिया एंड यहाँ क्लोज हुआ। That means Nifty ने कितने पॉइंट दिए आज, इस लेवल ने कितने पॉइंट दिए मतलब आज। ओके, सो आपको लगभग लगभग नाइन्टी पॉइंट्स के आसपास मिले होंगे। अगर नाइन्टी पॉइंट्स भी नहीं तो अगर आपने फिफ्टी पॉइंट्स भी ट्रिक किया होगा ना तो भी बहुत अच्छी बात है। ओके, क्योंकि market इसके नीचे आया ही नहीं है, ये अच्छा खासा सपोर्ट था, मैंने बता रखा था। चलिए ये हो गया Nifty का बात। अब एक बार देख लेते हैं Banknifty ने क्या किया। Banknifty में स्ट्रेंथ थोड़ी सी कम थी, बट हाँ थी, ठीक है। Banknifty खुला गैप अप, गैप फिल करने आया, इसके मतलब जो लेवल था इसके नीचे थोड़ा बहुत रेंज बाउंड हुआ market, then closing मतलब एक बोल नहीं सकते कि स्ट्रॉन्ग है, बट हाँ नॉर्मल closing बोल सकते हैं। चलिए आ, ये हो गई Banknifty Nifty की बात। अब एक बार डिस्कस कर लेते हैं, चलो छोड़ो Nifty फाइनेंस कोई मतलब नहीं है अभी डिस्कस करने का, फिर Nifty जब एक्सपायरी होगा तब डिस्कस करेंगे। Nifty और Banknifty के लिए जो important levels हैं वो दे देता हूँ, लिख लीजिए उनको। एंड uh, मैं इन levels को इरेज कर रहा हूँ, ठीक है। ओके, सो नाउ सारे levels इरेज कर लिए एंड अब जो लेवल दे रहा हूँ उनको ध्यान से सुन लो एंड उनको नोट करके रख लो, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए सबसे पहला जो लेवल है, ये जो दो लेवल है इनको ऐसे कैसे ही रहने दो, पहले दो लेवल नोट कर लो आप। पहला है 18,645, दूसरा है 18,565। ये दो लेवल ऐसे कैसे ही रहने दो, क्यों? क्योंकि market इसके नीचे अगर 15 मिनट की closing देगा तो सीधा target ये रखना, market सीधा यहाँ आएगा, ठीक है। हाँ closing पे एक छोटा सा टिक रखना, हो सकता है सपोर्ट ले ले, बट नहीं इतना ज़्यादा अगर market इसको ब्रेक करने का दम रखता है तो ये closing तो कुछ नहीं, ठीक है। चलिए पहला लेवल हो गया, पहले दो लेवल बता दिए। अब आपको एक और लेवल दूंगा, उसको नोट करके रख लीजिए एंड क्लोज कर दीजिए आज का, बस हो गया Nifty के लिए इतना ही, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, ओके ये, ये market यहाँ कंसोलिडेट किया, ठीक है। ओके ये बस हो गया। देखो मैं आपको समझा रहा हूँ, ध्यान से सुनना। Market कल अगर मान के चलो इसके ऊपर खुलता है तो ये लेवल सपोर्ट प्रोवाइड करेगा, ठीक है। Market अगर इसके नीचे खुला तो ये लेवल resistance प्रोवाइड करेगा। ये जो लेवल देता हूँ मैं, एक लेवल जो आपको बना के देता हूँ वो हमेशा याद रखना। Market अगर इसके ऊपर खुल रहा है तो ये अच्छा खासा सपोर्ट है, Market अगर इसके नीचे खुल रहा है तो ये अच्छा खासा resistance है, ठीक है। Market अगर यहाँ आता है तो आप शॉर्ट करके होल्ड कर सकते हो अच्छे नीचे के target के लिए। Market अगर ऊपर है, अगर नीचे आता है तो सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। देखो यार, आप हमेशा याद रखो गैप अप और गैप डाउन ये काफ़ी सारी चीज़ें आपको बताते हैं, ठीक है। मैं सब एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ध्यान से सुनना, ओके। मान के चलो Market गैप डाउन खुला, that means market ने कल अच्छी अच्छी खासी स्ट्रेंथ के साथ closing दी, बट आज गैप डाउन खुला, that means global is weak. Market को पता है थोड़ी बहुत वीकनेस है, Market अपना Market भी वीकनेस शो करेगा। कैसे शो करेगा समझ लो, यहाँ खुला, राइज आया, ये लेवल को यूटिलाइज करो शॉर्ट करने के लिए, एंड then नीचे अच्छा खासा target देखने को मिल सकता है। इनके अलावा कुछ नोट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये जो levels हैं इनके अलावा कुछ नोट करने की ज़रूरत नहीं है। ये हाई को थोड़ा सा देख लेना, इसके ऊपर आप अच्छी खासी बुलिश पोजीशन बना सकते हो, बट मेरे हिसाब से कल Market काफ़ी सारी चीज़ें डिसाइड करेगा फ्राइडे के लिए। फ्राइडे को बता दे रहा हूँ मैं, Market अच्छा खासा रहने वाला है। मेरे हिसाब से 0.701% के आसपास का मूवमेंट देखने को मिलने वाला है, ठीक है। चलिए ये तो हो गया बात, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये हो गया Nifty कंप्लीट। Banknifty के levels बता देता हूँ। चलिए Banknifty को भी इरेज कर लीजिए। जैसे देखा जाए तो Banknifty में एकदम ऐसा कुछ है नहीं कि मतलब समझ लो इस लेवल को इरेज कर लेना। एंड ये क्या था, ये closing था कि क्या था, इस लेवल को रहने दो। Banknifty में वैसा कुछ है नहीं, क्यों क्यों नहीं है। देखो आज का जो हाई है ना वो इंपॉर्टेंट है, ये ये हाई इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये ब्रेक आउट होगा, इसके नीचे अगर Market खुलता है तब बता रहा हूँ, इसके ऊपर खुलेगा तो ये सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है। ये लेवल टूटेगा, मैं आपको ये बता के रख रहा हूँ, ये Panic level है, ये लेवल टूटेगा, अपसाइड अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलेगा, कम से कम 300-400 पॉइंट ट्रेंडिंग मूव, ठीक है। Nifty ने Nifty में बता के रखा था, Nifty में मूवमेंट आ गया। मैं बता रहा हूँ Banknifty में, रिमेंबर गाइस, Banknifty में ये एरिया टूटा तो देख लेना Banknifty उसी के उसी दिन 45,000 हिट करेगा, ये हिट करेगा, 45,000 हिट करेगा, मतलब करेगा, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर आपको एक चीज़ दिखाऊं, इस लेवल को देखो और इस लेवल को देखो, Market यहाँ कंसोलिडेट किया है, ठीक है। कंसोलिडेशन का मतलब अच्छे खासे लोग इसमें एंट्री लिए होंगे यार, पोजिशनल वाले आराम से 45,000 के लिए होल्ड करेंगे। एंड आपको फिर से मैं बार बार एक ही चीज़ को रिपीट करूंगा, स्कैल्प मत करना इस लेवल के ऊपर। किस लेवल के ऊपर? इस लेवल के ऊपर अगर Market जाता है तो स्कैल्पिंग में ध्यान मत देना, 20-30 पॉइंट नहीं, कम से कम एटलीस्ट 120 पॉइंट का स्क्रीनशॉट भेजना, ठीक है। Market 45,000 छुएगा इस लेवल के ऊपर, ये चीज़ नोट डाउन कर लो एंड होल्ड करना, ठीक है। फिर से समझा रहा हूँ, ये levels ध्यान से सुन लेना। Market अगर इस लेवल के ऊपर खुलता है तो सपोर्ट है अच्छा खासा ही है, इसके नीचे खुलता है तो resistance है, इसके नीचे 15 मिनट की closing देता है तो पुट साइड को होल्ड करना इस target के लिए, ठीक है। 15 मिनट की closing इसके नीचे देगा, इसके नीचे देगा तो होल्ड करना कम से कम इस target के लिए, ठीक है, इस target के लिए या इस target के लिए होल्ड सक-, होल्ड कर सकते हो, ठीक है। सो आई होप काफ़ी सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ, ध्यान दे देना, सुन लेना। पहले आप एक स्क्रीनशॉट ले लो, इन levels का एक स्क्रीनशॉट ले लो। पाँच तक गिन रहा हूँ मैं, एक दो तीन चार पाँच। सो आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए अब समझा रहा हूँ, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, ओके। पहला लेवल, इसके ऊपर market जाता है, अगर पंद्रह मिनट की closing देता है, आंख बंद करो और होल्ड करो पाँच सौ पॉइंट अप मूव के लिए, ठीक है। हाँ, ज़रूरी नहीं है कि एक ही दिन में मिलता है, बट हाँ ये है कि इसके मु-, उसके ऊपर डायरेक्ट पाँच सौ पॉइंट तो मिलेंगे, ठीक है। आज या कल दो दिन के अंदर मिलेंगे। ये मेरे हिसाब से फ्राइडे को होगा, अगर होगा तो फ्राइडे को होगा, Thursday को थोड़ा दिक्कत जाएगा, मेरे हिसाब से ये फ्राइडे को होगा, ठीक है। पहला लेवल बता दिया, ये कभी भी हो, मैं सिर्फ एक, अ, बता रहा हूँ तुमको मेरी एजम्पशन क्या है market से, ठीक है। ये हाई है, इसके ऊपर market पंद्रह मिनट की closing दे, market अगर इसके नीचे खुला है इसके ऊपर closing दे तब भी आप ले सकते हो सी, ठीक है। हाँ, शॉर्ट कहाँ करना है ये बताता हूँ, इस लेवल के बिलो ही शॉर्ट करना है, ठीक है। इसके लेवल के बिलो ही शॉर्ट करना है, शॉर्ट इसके बिलो करना है एंड होल्ड करना है अच्छे खासे target के लिए, ठीक है। इसके नीचे शॉर्ट आएगा ना तो मैं बता रहा हूँ वीकनेस बढ़ेगी एंड अपने को अच्छा खासा, आ, target देखने को मिलेगा। लगभग लगभग समझ लो यार, नीचे साइड पे कम से कम ये लेवल और ये तो पैनिक का लेवल है, बता रखा है आपको, ठीक है। ये सब important levels से guys, I hope आपने नोट कर लिए होंगे। बाकी कल मिलते हैं यार, don't worry, and time से वीडियो आता ही है, आप जानते हो, आज थोड़ा लेट हो गया उसके लिए sorry. And if you are learning anything through this series then let me know in the comment section. And just want to say guys, stay with TradeLikeBerlin and we have to make a lot of things together. कहीं से मेरे को अकेले जाने का कोई शौक नहीं है, ठीक है, जाना है आपके साथ ही जाना है, that's all. Bye bye guys, take care, have a good day and, uh, कल के लिए all the best, bye bye, take care.